C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक चार, सफ़हा नंबर बाईस, हमारा वतन। यहाँ सफ़े के ऊपरी हिस्से पर तीन बच्चों को एक तिरंगा झंडा लिए दिखाया गया है। बच्चों के साथ में एक हिरन, मोर और चारों तरफ़ पेड़ पौधे लगे दिखाए गए हैं।
ये हिंदुस्तां है हमारा वतन, मोहब्बत की आँखों का तारा वतन, हमारा वतन दिल से प्यारा वतन। वो इसके दरख्तों की तैयारियाँ, वो फल फूल पौधे, वो फुलवारियाँ, हमारा वतन दिल से प्यारा वतन। हवा में दरख्तों का वो झूमना, वो पत्तों का फूलों का मुँह चूमना, हमारा वतन दिल से प्यारा वतन।
सफ़हा नंबर तेईस।
वो सावन में काली घटा की बहार, वो बरसात की हल्की हल्की फुहार, हमारा वतन दिल से प्यारा वतन। वो बागों में कोयल, वो जंगल में मोर, वो गंगा की लहरें, वो जमुना का ज़ोर, हमारा वतन दिल से प्यारा वतन। इसी से है इस ज़िंदगी की बहार, वतन की मोहब्बत हो या माँ का प्यार, हमारा वतन दिल से प्यारा वतन। पंडित बृज नारायण चकबस्त।
यहाँ नीचे एक तस्वीर दी गई है, जिसमें बाग में दो मोर, एक कोयल और कुछ परिंदे उड़ रहे हैं। सफ़हा नंबर चौबीस। मश्क। पढ़िए और समझिए।
वतन,
मुल्क।
आँखों का तारा,
बहुत प्यारा, चहीता।
फुहार,
हल्की बारिश।
काली घटा।
काले बादल। सोचिए और बताइए। एक। वतन को आँखों का तारा क्यों कहा गया है?
दो, काली घटा किस मौसम में देखने को मिलती है?
तीन। इस नज्म में शायर ने किन नदियों का ज़िक्र किया है?
चार, ज़िंदगी की बहार किस चीज़ से है?
पाँच। शायर ने वतन की किन खूबियों का ज़िक्र किया है?
इस सफ़े के बाईं जानिब नीचे की तरफ़ एक झरना दिखाया गया है और उसके इर्द-गिर्द कुछ परिंदे हैं।
सफ़ा नंबर 25। खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए। काली, कोयल, दरख्तों, वतन, आँखों।
एक, वो इसके खाली जगह की तैयारियाँ।
दो, मोहब्बत की खाली जगह का तारा वतन।
तीन, वो सावन में खाली जगह घटा की बहार।
चार, वो बागों में खाली जगह, वो जंगल में मोर।
पाँच, हमारा खाली जगह दिल से प्यारा खाली जगह। इस सफ़े के आखिर में एक तस्वीर दिखाई गई है जिसमें बारिश का समा दिखाया गया है। असातिज़ा के लिए हिदायात। असातिज़ा से गुजारिश है कि इस नज़्म को बच्चों के सामने बाआवाज़ बुलंद पढ़ें और नज़्म और नस्र के फ़र्क को भी वाज़े करें। असातिज़ा अपने इलाके की नदियों के बारे में तलबा से गुफ्तगू करें। असातिज़ा उन तलबा से बात करने को कहें जिनकी मादरी ज़बान उर्दू नहीं है, वो अपनी मादरी ज़बान में इस नज़्म के बारे में बात करें।
सफ़हा नंबर 26। जिस तरह लफ्ज दरख्त से दरख्तों बना है, इसी तरह नीचे लिखे हुए लफ्जों से लफ्ज बनाइए। फूल, खाली जगह, जंगल, खाली जगह, दिल, खाली जगह, लहर, खाली जगह, बहार, खाली जगह।
इस मश्क के सामने एक पार्क का मंजर दिखाया गया है जिसमें बच्चे खेल रहे हैं।
आपके शहर या इलाके में कौन सी नदी बहती है, उसका नाम मालूम करके लिखिए। खाली जगह। हिंदुस्तान के कौमी परिंदे मोर पर दो जुमले लिखिए। खाली जगह। सफ़हा नंबर 27। नीचे दी हुई तस्वीरों के नाम लिखिए। इस मश्क के नीचे पाँच तस्वीरें मुख्तलिफ दी गई हैं, जिन्हें पहचान कर उनके सामने उन तस्वीरों के नाम लिखने हैं। पहली तस्वीर कौवे की है, दूसरी तस्वीर सारस की है, तीसरी तस्वीर एक पत्ती की है, चौथी तस्वीर एक फूल की है और पांचवीं तस्वीर एक बतख की है। सफ़ा नंबर 28। दरख्त की तस्वीर में रंग भरिए और उसके मुख्तलिफ हिस्सों के नाम लिखिए।
इस सफ़े पर एक बड़ा सा दरख्त दिखाया गया है जिसके हिस्सों को पहचान कर दिए गए बॉक्स में उनके नाम लिखने हैं, जैसे दरख्त का तना, दरख्त की जड़ें, दरख्त की पत्तियाँ, दरख्त के फूल और दरख्त के फल।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.